हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class4 की कार्यपत्रिका क्रम संख्या 27 देखेंगे। दिनांक है इसकी 18 February 2022, वीक 5 चल रहा है और वर्कशीट की थीम है Places In Our Community. तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को, जैसा जिसका विषय है स्वच्छता एक आवश्यकता। देखते हैं आज की वर्कशीट से हमें क्या जानने को मिलता है। स्वच्छता ज़रूरी है क्योंकि इससे हम जीवन में आने वाली कई परेशानियों से मुक्ति पा सकते हैं। स्वच्छता का क्या मतलब होता है? स्वच्छता का मतलब होता है साफ सफाई। आसपास की साफ सफाई को हम स्वच्छता कहते हैं कि आसपास कोई भी गंदगी ना हो। जैसे इस पिक्चर में आप देख रहे हैं लोग यहाँ आसपास सफाई कर रहे हैं, जिससे आसपास पार्क हो गए, या इवन आप अपने घर के आसपास हमेशा सफाई रखा करिए, जिससे हमारे जो आसपास है वातावरण, अगर हर कोई अपने घर के आगे सफाई रखेगा तो हमारा आसपास का वातावरण स्वच्छ रहेगा और इससे बीमारियाँ फैलने का भी बहुत कम डर रहता है, ठीक है, और शरीर भी स्वस्थ रहता है। देखिए, स्वच्छता का अर्थ है सफाई में रहने की आदत। सफाई से रहने से जहाँ शरीर स्वच्छ रहता है वहीं तन मन और दोनों को भी खुशी मिलती है, ठीक है। देखिए, अब स्वच्छता आप आसपास की ही नहीं और अपनी भी कीजिए, आसपास की ही नहीं आपको अपनी भी करनी है। अगर आप हर रोज़ नहाएं और अपने अंदर सब कुछ आपका, अगर आप हर रोज़ नहाएंगे, हर रोज़ फ्रेश फील करेंगे, है ना, और स्व-, स्वच्छता आपको अपने आसपास भी रखनी है तो काफ़ी अच्छा फील होगा, अंदर से हमारा तन मन दोनों को खुशी मिलेगी और हमारा शरीर भी स्वस्थ रहेगा। इसे सभी लोगों को अपनी दिनचर्या में अवश्य ही शामिल करना चाहिए। अंकित, विनीत, रीता और वृंदा अपने अपने तरीके से वातावरण को स्वच्छ बनाने का प्रयास कर रहे हैं। वे हर दिन एक अलग पार्क में जाते हैं और उसमें बिखरे कचरे को इकट्ठा करते हैं। उन्हें कच-, कचरा डालने के लिए प्रत्येक दिन अलग-अलग आकार के बैग मिलते हैं और वे कचरे में से एकल प्रयोग प्लास्टिक यानी सिंगल यूज़ प्लास्टिक की चीज़ें या वस्तुएं छांटकर उन बैगों में भरते हैं। नीचे दी गई तालिका में प्रतिदिन एकत्रित होने वाली वस्तुएं और उनमें भरी और उनमें भरे बैगों की संख्या को दिखाया गया है। यदि प्रत्येक बैग में ऐसी चीज़ें या वस्तुएं बराबर संख्या में डाली जाएं तो बताइए कि प्रत्येक बैग में कितनी चीज़ें या फिर वस्तुएं होंगी। तो देखिए, अ, अगर प्रत्येक बैग में ऐसी वस्तुएं बराबर संख्या में डाली जाएं तो ये यहाँ ये पूछ रखा है कि प्रत्येक बैग में कितनी चीज़ें या वस्तुएं होंगी। अगर मान लो एक बैग में 20 ऐसी चीज़ें डाली हैं, दूसरे बैग में भी 20 डाली हैं, तीसरे बैग में भी 20 डाली हैं, तो हर जगह 20-20 ही होंगी, है ना। अब यहाँ देखिए एक तालिका दी गई है, इसको हमें भरना है, मैंने आपके लिए पहले से ही भर रखी है। यहाँ सप्ताह के दिन दे रखे हैं, जैसे आपका हो गया सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। एकत्र की गई एकल प्रयोग प्लास्टिक की वस्तुएं दे रखी हैं, जैसे कि ये 560 सोमवार को चीज़ें कलेक्ट की, फिर 640 मंगलवार को, 720 बृह-, अ, बुधवार को, बृहस्पतिवार को 350 चीज़ें कलेक्ट करी हैं और शुक्रवार को 900 चीज़ें कलेक्ट करी हैं, शनिवार को 490 चीज़ें क-, कलेक्ट करी हैं, रविवार को 550 चीज़ें कलेक्ट करी हैं। प्लास्टिक की वस्तुएं से भरे बैग की संख्या, अब देखो 560 चीज़ें 7 बैग में आई, ठीक है।
फिर 640 चीज़ें आठ बैग में आई 720 चीज़ें छः बैग में आई 350 चीज़ें सात बैग में आई 900 चीज़ें नौ बैग में आई 490 चीज़ें सात बैग में आई और 550 चीज़ें पाँच बैग में आई। ठीक है तो ये लोग कलेक्ट कर रहे हैं, गंदगी चीज़ें, गंदी जो चीज़ें पड़ी रहती हैं, कचरा पड़ा रहता है, वो सारी चीज़ें कलेक्ट कर रहे हैं। प्रत्येक बैग में प्लास्टिक की वस्तुओं की संख्या। अब देखो, इसे करने के लिए अगर 560 अगर 560 सात बैग हैं और उनमें 560 चीज़ें हैं, ठीक है तो आपको अब बताना है कि एक बैग में कितनी चीज़ें होंगी, ठीक है। तो कैसे लिख सकते हो, अगर सात बैग हैं और सात बैग में 560 चीज़ें हैं तो एक बैग में कितनी चीज़ें होंगी? तो इसके लिए आप 560 का डिवाइड करेंगे सात में, क्या करेंगे, 560 का डिवीज़न दे देंगे सेवन में। तो डिवीज़न कैसे देते हैं, अब देखिए डिवीज़न आप सभी को वैसे पता होगा, लेकिन मैं एक और बार यहाँ पर आपको कर कर दिखा देती हूँ। सेवन और 560, तो अब आप सेवन का टेबल पढ़ेंगे यहाँ पर, वैसे सभी को पता है ये चीज़। सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होते हैं, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। अब यहाँ हम माइनस कर देते हैं तो यहाँ ये ज़ीरो आ गया। अब ये वाला ज़ीरो यहाँ उतरेगा। अब इस ज़ीरो की तो कोई वैल्यू उधर बची ही नहीं, सेवन के टेबल में तो ज़ीरो आता ही नहीं है, तो ये जो ज़ीरो हमने ऊपर से यहाँ नीचे उतारा, इस ज़ीरो को हम इधर रख देंगे। तो आंसर हमारा आ गया एट्टी। कितना आया, एट्टी। ठीक है, तो यहाँ हमारा एट्टी आ गया। ऐसे ही देखो मंगलवार को 640 चीज़ें कलेक्ट हुई और वो आठ बैग में आई हैं, तो अब प्रत्येक बैग में कितनी आएंगी वही देखिए, एट बैग्स में कितनी चीज़ें आई हैं, 640 चीज़ें आई हैं। तो अब आपको पता करना है कि वन बैग में कितनी चीज़ें आई होंगी। इसके लिए 640 का आप डिवीज़न दे देंगे एट में। ठीक है, तो जब हम डिवीज़न देंगे तो इसी की तरह हो जाएगा। देखिए हम डिवीज़न देते हैं एट और हमारा है यहाँ 640। ठीक है, 640, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर हो जाएगा। यहाँ ज़ीरो बच गया, अब ये ज़ीरो यहाँ उतर जाएगा। अब ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं है, एट के टेबल में ज़ीरो आता नहीं है, तो ये उतरा हुआ ज़ीरो इधर लग जाएगा, तो एट्टी हमारा आंसर आ गया। ओके, तो इस तरीके से हम डिवीज़न देते हैं। अब मैं जल्दी जल्दी आपको बता देती हूँ। इधर भी एट्टी आंसर आ गया। अब ऐसे देखो 720 चीज़ें छः बैग में आती हैं, तो एक बैग में कितनी चीज़ें आएंगी। इसके लिए आप सिक्स और सेवन ट्वेंटी का डिवीज़न कर देंगे, उसमें फिर आंसर आ गया आपका वन ट्वेंटी। फिर इनका कीजिए डिवीज़न, फिफ्टी आंसर आ गया। फिर इनका डिवीज़न हंड्रेड आंसर आ गया। फिर इनका डिवीज़न करना है, सेवेंटी आंसर आ गया। फिर इनका डिवीज़न करना है और इसका आंसर वन हंड्रेड टेन आ जाएगा। अब इसका मतलब ये नहीं है मैंने आपको दिखा दिया तो आप भी सब पूरा अपनी कॉपी में सेम टू सेम लिख देंगे, मैं बस आपको समझा रही हूँ। आपको ये सारे डिवीज़न खुद से करने हैं, मैंने दो कर कर आपको दिखा दिए हैं, आप खुद से आप सारे डिवीज़न कर लेंगे और यहाँ पर इनके आंसर लिखते जाएंगे। ठीक है, फिर अब यहाँ एक और क्वेश्चन यहाँ दिया गया है, इसे देखने से पहले अगर आप Space Quiz खेलना चाहते हो तो Space Quiz की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी, डिस्क्रिप्शन में जाकर आप Space Quiz खेल सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब है अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखने के लिए आप अपना योगदान किस प्रकार देंगे, आपको ये लिखकर बताना है। तो इसमें देखिए आप लिख सकते हो, हम अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखने के लिए अपना योगदान निम्न प्रकार देंगे। पर्यावरण को बचाने के लिए पेड़ पौधे और वृक्षारोपण करेंगे। वृक्षारोपण, इसका मतलब वृक्ष को ना काटकर वृक्ष लगाना। फिर शौचालय का प्रयोग करने के लिए लोगों की लोगों में जागरूकता फैलाएंगे। अपने आसपास रखे कूड़ेदान का प्रयोग करने के लिए लोगों को बताएंगे। कार्टून और चित्रों के जरिए लोगों को स्वच्छता के सही मायने समझाएं। यानी आपको क्या करना है, जागरूकता फैलानी है, ठीक है। जागरूकता फैलाने के साथ साथ कुछ और चीज़ें भी मैंने यहाँ लिखी हैं, आप इसको आंसर में लिख सकते हैं। तो आज की वर्कशीट यहीं फिनिश होती है एंड I hope आपको वर्कशीट समझ आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.